ASSALAM WALEKUM, hello friends, welcome to Zeba's kitchen. आज मैंने बनाया है mutton pulao. तो चलते हैं फिर बना लेंगे हम। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को ज़रूर करिएगा। मैंने ये 600 ग्राम मटन लिया है, इसे मैंने बॉईल कर लिया है खड़े गरम मसाले डाल के, काली मिरी, लौंग, दालचीनी, हल्दी, नमक, एक इलायची, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, ये सब थोड़े थोड़े एक एक दो दो डाल के मैंने इसे बॉईल कर लिया है। अब मैं इसका मसाला बना लेती हूँ, जिसमें मैंने एक वाटी कोतमीर लिया है और हरी मिर्ची टेस्ट के हिसाब से आप लीजिए। मैंने थोड़ा सा टेस्ट बना तिक्का बनाया था आज, तो मैंने पंद्रह हरी मिर्ची डाला है इसमें। और अदरक लहसुन का पेस्ट जो मैं पेस्ट बना के रखती हूँ वही मैं ऐड कर रही हूँ। ये मैंने तीन चम्मच ऐड किया है। इतना ज़्यादा आपको डालना है, तीन चम्मच तक का जी। आप मेरा स्पून भी देख रहे हो। अब इसमें जो थोड़ा सा पानी ऐड करके और इसमें भी थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला डालती हूँ, दालचीनी सब पीस करके डालिए, थोड़ा सा इलायची डाल दूँगी और काली मिरी डाल दूँगी। तीन इलायची काली मिरी डाला है और इलायची डाल के थोड़ा पानी ऐड करके मैं इसका पेस्ट बना लूँगी। देखिए अब मेरा पेस्ट रेडी हो चुका है। अब मैं चलती हूँ तपेली की ओर। मैंने तपेली ले लिया है जिसमें मैंने तीन चम्मच तेल डाला है। देखिए तेल जैसे ही गर्म हो जाता है मैं इसमें डाल दूँगी गरम मसाले, तेज़पत्ता दो, थोड़ी सी काली मिरी, ज़ीरा डेढ़ चम्मच, लौंग दो तीन, दालचीनी एक, छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची। ऐसा करके मैं इसमें तो इसे अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। अब मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ छः मीडियम साइज़ के कांदे जो मैंने स्लाइस करके कट किया है, ऑनियन। अब मैं इसे जो है ना रेड करूँगी, एकदम लाइट पिंक नहीं करूँगी, लाल करूँगी, अच्छे से फ्राई करूँगी कांदे को। मैं आपको वो भी बता देती हूँ। देखिए मेरा कांदा लाल हो चुका है, कुछ ज़्यादा ही लाल हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी मसाला जो मैंने पेस्ट बनाया है हरी मिर्ची का सब, वो डाल के मैं इसे थोड़ी देर इसे पकने छोड़ दूँगी। अब हमें इसमें ऐड करना है टमाटर। ये तीन मीडियम साइज़ के टमाटर है और तीन स्लाइस करके हरी मिर्ची डालूँगी। अब इसे ऐड करने के बाद हमें मिक्स कर लेना है। देखिए अब थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी और जो मसाले का पानी है वो भी ऐड करना है हमें, ताकि नीचे से जले ना। अब हमें इसमें जो है पाउडर मसाले ऐड करना है। थोड़ी देर तक का हम जो है टमाटर को पकने देते हैं, फिर इसमें पाउडर मसाले ऐड कर लेंगे। ये मैंने धनिया पाउडर डाला है, आप स्पून चेक कर सकते हैं। तीन से चार चम्मच तक का डाला है मैंने धनिया पाउडर, टोटल चार चम्मच डाला है। अब ऐड कर दूँगी ज़ीरा पाउडर एक चम्मच और गरम मसाला पाउडर।
इसे ऐड करने के बाद मैं मिक्स कर लूँगी। मसाला अच्छे से भून लेना है हमें और थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है ताकि हमारा जो मसाला जले ना। अब इसमें मैं ऐड करूँगी दही। दही अच्छे से फेंट लिया है। पाँच से छः चम्मच दही मैंने ऐड किया है, देखिए। पूरा नहीं ऐड करना है। अब हमें मिक्स करना है इसे। मसाले को अच्छे से हम पका लेंगे। हमारा टमाटर जो है अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। अब इसमें मैं ऐड करूँगी आलू। ये दो आलू डाला है मैंने। आप तीन से चार भी डाल सकते हैं, क्योंकि 600 ग्राम तक का मटन है। और साथ में ही ऐड करूँगी मटन भी। मटन ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मसालों में भून लेंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। जैसे ही बॉयल आ जाता है मैं मिक्स कर लूँगी। और अभी हमें जो है इसमें पानी ऐड करना है। मैं इसमें पानी ऐड करूँगी चार ग्लास। यही ग्लास का मैंने तीन ग्लास चावल लिया है और चार ग्लास पानी ऐड किया है मैंने, क्योंकि इसमें मसाला भी है ना। तो अब मैं इसमें नमक डाल के और ऊपर से कोतमीर और पुदीना चॉप करके ऐड कर रही हूँ मैं पानी में ही। अब जैसे ही इसमें बॉयल आ जाएगा हम चावल ऐड कर लेंगे। चावल मैंने वॉश करके भिगा के रखा है। ये स्टीम राइस है जो मैं आज यूज़ कर रही हूँ। अब जैसे इसमें बॉयल आ जाएगा, देखिए हम इसमें ऐड कर लेंगे चावल। चावल ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे से अलट पलट कर लेना है। तीन ग्लास चावल था ये। जी। अभी हम दोबारा से नमक चेक कर लेंगे और अभी इसे हम बॉयल आने देंगे। देखिए, और अब इसमें मैं ऐड करूँगी आधा नींबू ताकि हमारे चावल जो है खिले खिले पके। बहुत अच्छा पकता है चावल अगर हम नींबू डालते हैं तो पुलाव में, ज़ीरा राइस में। अब हमें इसे पानी को सुखा लेना है अच्छे से कि हमारे चावल पक जाए। स्लो से मीडियम फ्लेम पे, फास्ट नहीं रखना है तो नीचे से जल जाएगा। देखिए पानी पूरा सूख चुका है, पुलाव रेडी हो रहा है। अब दोबारा से इसे थोड़े देर स्लो पे दम पे रखूँगी। परफेक्ट, अब रेडी हो चुका है हमारा पुलाव। देखिए एकदम टेस्टी टेस्टी पुलाव रेडी है। अब मैं आपको इसे सर्व करके बता देती हूँ। मैंने इसे सर्व किया है दही के कचुम्बर के साथ।
माशाअल्लाह। देखिए, मेरी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए आप मुझे कमेंट करके भी बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं और आप मुझे Instagram पे, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। और ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए आप मुझे like, subscribe और शेयर करने मत भूलिएगा। ALLAH HAFIZ, take care, be safe.